जीवे जीवे पाकिस्तान चारो सुबों का एक है कलमा अला का बड़ा नाम जीवे जीवे पाकिस्तान सदा जीवे पाकिस्तान बलोचिस्तान भी पाकिस्तान है बरबखतून भी पाकिस्तान पन्जाब सारा पाकिस्तान ये सिद्ध हमारा पाकिस्तान ये सरहद सारा पाकिस्तान है जान से प्यारा पाकिस्तान गली गली कुझे नारे इसमें अपनी शान जीवे जीवे पाकिस्तान चारो सुबों का एक है कलमा अला का बड़ा नाम जीवे जीवे पाकिस्तान सदा जीवे पाकिस्तान सबसे पहले पाकिस्तान आकर देखो पाकिस्तान फूलों का घर है पाकिस्तान रोशनी का शहर है पाकिस्तान अर जरा जरा पाकिस्तान एमान से भरा पाकिस्तान लाल कलंदर अब्दुला शाँ लाल कलंदर अब्दुला शाँ गाजी का है मकान जिवे जिवे पाकिस्तान चार सुबों का एक है कलमाला का बड़ा नाम जिवे जिवे पाकिस्तान सदा जिवे पाकिस्तान जिवे जिवे पाकिस्तान सदा जिवे पाकिस्तान बलोचिस्तान भी पाकिस्तान है बरबख तो नुबी पाकिस्तान पंजाब वो सारा पाकिस्तान ये जिद्ध हमारा पाकिस्तान ये सरहद सारा पाकिस्तान है जान से प्यारा पाकिस्तान गली गली कुझे नारे इस वे अपन निशान जिवे जिवे पाकिस्तान सदा जिवे पाकिस्तान चार सुब का एक है कलमा अला का बड़ा नाम जिवे जिवे पाकिस्तान सदा जिवे पाकिस्तान जी असलाम अलेकुम अचो तगद जी हनस तगे मुस्कळाई दे बहल्कम कई था इह भलीकार कर था इंतक झाया है पर GPU दर है मैं सोहां जिवी टाइम ते कोड़ सारा मामला सा दिसकस करना हूँ अजय भी को स्पैशल प्रोग्राम करें जी कोशिश करना सी और उनक आग में तहां सब्दी के इना हवाले सा खबर आहे तो आजाती जो हफ्तों जो को है वो शुरू थी वहाया है कुछ ही लिए हैं जो है तिन चोड़ा आगस्ट जो को है ऐसा सालब्रेट कें है सब और उनक पूर्डा और तू सब कोशिश करने हूँ तो पाकिस्तान सालब्रेशन सही असा के पाकिस्तां सा मुहबत नहूं चुछ एड़ो का यूँ या पाणी शक्सियत उन में कुछ एड़ो पैदा क्यों तो वाकि लगे थी पाकिस्तानी आहे नहीं पाकिस्तान जी धरती है जैके इन सपूत पुट रहे नहीं दीरू आए जैके कुछ करण चाहन था है जोड़ा आगस्त दारी स्पेशल आए चाकान तवरी गड़ों गड़ असा एद जीव सालिब्रेशन्स भी असा गड़ा है एकड़े पा अजिव गड़ा जामानोगर करें दा आए निया पाण में सोटर मारोगर्जी करें दा आए यह भी फेस्टिवल थी वह एकड़े किस्मसा तो वन लू आए वरी बंडी में बार्गनें करनी आए वरी जानवर वठी है चनु आए जानवर की वरी छेर बदना आए और उनके स आए डीव पडेर सेल्फी करें अनिया है वर्क रेसं तो झाए मुझी ज1 फोटर में जानवर Chili कीमत है कीमत का बगेर सेल्फी इनकमप्लीट और निया वह है पोरी पोस्ट एनए व connection को मिन्स जो इक रगड़ी तो इनके अशर्केयैं सेवरी ज्यों दृक डार्कित करनändern प्रिजर नाइन इन गोष्ट के सिन योटलाइस किया करने उन हवाले साथ सोचन शुरू थी वें तो केत्रों गोष्ट जखवा है गरीबन के देड़ा केत्रों फ्रीजर में जबाए जमां करे रखड़ जो इंदर चार पंज महीना आराम सा कबाब खाये जन वहीं करें पूरो साल मानू तो वाके अमजद गह औज कर देक्वें के मानू पूरो साल उन कुरवें गोष्ट कि योटलाइसेशन जे हवाली सां सोच दैन उने के कोछ फिर्जू उठना है फिर योधा वारी दिठा होता है हॉम विल्कुल ना फिर्ज़ जा रेट वारी कीप होंदा है यह था यह वरी होम अप्लाइंसेज वारा भी सेल्स रगाई दाएं तब आपा हिन महीने में जेकर ना वठदा हो थे तरा परसंट था के ऑफ मिलें दी तरा परसंट था के छूटों दी यूँ शहीं हो संजे सोसाइटी में आहें असल में इदुल अजा जो च्छा मकसदा है क हूँ रख रहा है रिज़ वरीज दी धिस द्रीज जो हो है जो ुड पाकिस्तान शाल गौश्त को चोशिश घो तो पाकिस्तान ने मानों क्यों गोश्त खारहें वारे हैं ताँ के खबर आ यह तो पेट भी खराप थ सुट गढ़ा हैं अज़ असासा गडाहिन सदाकत हुसेन साब आए उनन जी डेसेक्टेशन बुदी करें तांके राड़ी हैरानी थी बिल्कुल चेंज आए अनोखी डेसेक्टेशन आए पर तमाम कम वाड़ी डेसेक्टेशन है पार पाकिस्तान गोट असोसियेशन जा फाउंडर चेर्मेन आहिन अच्छो तो नंकी गजी वैलकुम करें तांसलाम अरेकूम जजा कर लाला बहुत शुक्रिया यहां मदू करने के लिए नहीं मुझे भी बहुत अच्छा लगा बहुत सारी काम की वाते हैं आपसे करने है असा आज जिकवा है सदाकत हुसेन साब साँ अजन जिकवा है असा गालाइंग दासी आए असा कखबर आए जिए तबकरे नारो हने मौसम आए केड़ी बकरी वठी है जो केड़ी उनने जो की ख्याल करें हो कुर्बानी का अग्वन जो की ख्याल करने है अई गोट असोसियेशन ठाएंट जी हवाले साँ हैंने उमर में आई मा मतब एड़े किसम जी असा हमेशा समझता हुए अग्या कम जी नहुदी पर हैंने जी पाउडर भी आए ठीक है यह पैकेज में ऐसा सा गड़ा है पाउडर जी सदाकात हुसें साब पहला सवाल है कि पाकिस्तान गोट असोसियेशन का नाम सुनके एकदम से जहन में असा थैया नोखा नाम है और ऐसके इसकिसम की कोई असोसियेशन बन भी सकती है आखर ऐसा ख् है सबस्यू से पहले तो अल्ला पाक का शुकर अदा करना चाहिए कि Allpalk जब किसी पर कर्म करता है तो उस से मक्सूस काम ले ले हैं समत खुट कर रहे हैं कि इस मुकदस काम को हमसे लिया गया इस एस स्वाइशन का अगाज одним दुजार सोलह में किया और इसकी जरुट इस लि कामोरी है, बीतल है, पटेरी है, टापरा है, और इसके लावा कई ऐसी नसले हैं, जो के दुनिया बर्वे मशूर थी एक जमाने में, लेकिन क्या हुआ कि एंस्टिटूशन्स की कमी और इनकी ब्रीड डिवलिपमेंट्स के उपर काम ना होनी की वज़ा से, हमारे बेसिक गरा आना चाहिए, इसकी डिवलिपमेंट्स की, तो हमारे जो इस्टिटूशन्स के मामलात हैं, पाकिस्तान में खास तो पर एग्री कल्चर में, बहुत से दारे काम कर रहे हैं, बड़ी खुशाहिन बात है, लेकिन छोटे लेवल के फार्मर्स को एजूकेशन की बहुत कमी है, जिसका असर हमारे बेहतरी जानवरों की ब्रीड्स पर पढ़ रहा है, जैसे के बग्री खुशाहिन सब, सौरी मैं आपको इंटरफ की कर रही हूं, लेकिन ये पूछना भी बहुत जरूरी है, कि आप बैसिकली कहां से हैं, जो इसकदर आपको रिसर्च करने का मौका भी मि महां का रोजगार का जो सबसे बड़ा जरीया होता है वो बकरिया पालना होता है, तो हमें ये अभरे बज़र्गों से ही मिला, हमारे वालदा, हमारे नाना, हम देखते थे, सुनते धे, कि बकरिया पालते हैं, तो एक इंटरस्ट था बच्पन से ही, हम बेहन बाईों सभी म तो मेरा IT की फील्ड से तालुक था तो जब मैंने देखा कि हर सिस्टम में डिवलिपमेंट हो रही एक टेक्सी कन्वर्ड होके करीम में आ जाती है एक आम गाड़ी को आप उबर के सूरत में बेतरी जदी तरके से उट्लाइस कर पा रहे है तो मेरे दिल में ख्याल आया कि इस सिस्टम के अंदर भी जो अजारों साल से एक रिवाज चलता आ रहा है कि एक अमीर आदमी गरीब आदमी बकरियां लेके दे देता है और वो इसकी ब्रीड और डिवलिपमेंट्स के उपर जो रिजर्ड लेते हैं दोनों शेयर कर लेते हैं आपस में तो इसका एक काज डिवलॉप करना चाहिए इसको एक इसे निजाम में तबदील करना चाहिए कि एक पड़ा लिखा इनसान इस ट्रेडिंग की तरफ आ सके ये दुनिया बर में परूफ है कि जानवरों की ट्रेडिंग से जो डिवलिपमेंट है फाइनिशल डिवलिपमेंट वो सबसे ज्यादा है किसी भी धात से किसी भी आप और चीज़ से देख लेए तो जानवरों की ट्रेडिंग में बहुत ज्यादा फाइदा है इसको दुनिया प्रूफ करती है और स्पेशली सदाकत हुसें सब इन दिनों जब इदुल अज़ा करीब आ रही होती तो से एक महीना पहले दो महीना पहले इदुल फिदर के फोरण बात इस तरह की ट्रेडिंग ज्यादा इंक्रीज हो जाती है चाहे छोटे लेवल पर ही से लोग कराची ज्यादा आ रहे होते हैं चोटे लाइकों से गाउं देहातों से अपने जानवर में वेशी लेके आ रहे होते हैं और फिर उनको बेच रहे होते हैं तो यह चोटे लेवल पर तो हमें नज़र आ रहा होता है लेकिन फिर इसमें यह मैंने ज्यादा तर लोगों को सुनाए कि फिर उनको यह रिस्क जरूर होता है कहीं बकरिया मरवर न जाएं और फिर नुकसान उठाना पड़ जाए तो यह थ्रेट्स भी अपनी जगा हैं और इस तरह की सुचेशन में आपकी सुचेशन कैसे लोगों को रिलीव दे लिए जी सबसे पहले तुमें आपने बहुत अच्छा सवाल किया बिहेंगा मुसलिम कंठरी इस सबसे जादा जानवरों की ट्रेडिंग बकराईट पे पाकिस्तान में की जाती है सबसे बड़ी मंडी लगती है कराची के नेरस्ट पे और उसमें तमाम तरहा के जानवर होते हैं हैं बच्छडे हैं और बकरियां हैं खासतर बकरे हैं कुर्बानी के वाले से ये तो एक सीजनल एक्टिविटी है अगर हम बात करें के अराउंड पूरे एर अगर इड़ की जो परवरिश की अपने अतराफ के इनवार्मेंट ऐसा करते हैं कि हमें वो फील ना हो लेकिन हम अपने जानवरों का ख्याल नहीं रखते हैं इसका हमें बहुत भारी नुकसान उठाना पड़ता है खास तोर पे वो एनजुकेटरिट और चोटे दर्जे के जो फार्मर्स जिनका दारोमदार ह हम लोग हैं जो इल्म रखते हैं तालीम रखते हैं गर्मेंट भी है जाहर है रियासत जिमेदार है तो मैं समझता कि गर्मेंट को छोटे लेवल पे इस तरह के एजुकेशनल प्रोग्राम्स करने चाहिए इंस्टिटूशन की बनियाद रखनी चाहिए कि खास तोर पे जो हमारे महाशरे में कोई बड़ा काम नहीं कर सकते इसकी डिवलेपमेंट में कॉमर्स की तरफ नहीं आ सकते किसी फील्ड की तरफ नहीं आ सकते तो हमारी सबसे बेद्रीन और मौजज़ेस ब्रीट को देख रहे होते हैं सदाकुत तरफ सिंसाब आप ग्रास रूट लेवल तक गए हैं वाके ही क्योंकि असोसियेशन बनती हैं फिर बन के खतम भी हो जाती हैं वज़ा ये होती है कि वो ग्रास रूट लेवल तक नहीं जाते जी बिल्कुल हम मैं आपको बड़ी एक खुशाइंद बात बताने वाला हूँ इस सिंध दर्ती से हमने ठटा के ठटा डिस्टिक के मकाम मकली से दुनिया के सबसे बड़े कवर्ट फार्म का अगास किया 52 एकर स्पे 720 बगरियं पर मुश्तमिर इस फार्म की बनियाद पिछले साल रखी गई है और उपने तकमील के तक्रीमन 90 परसंट पे है और इस वक्त हमारे पास ओपन ट्रेडिंग में 400-400 के करीब बगरियं मौजूद हैं बकायदा हमारा मकसद है कि सिंध की जो बेतिन ब्र इस तक तक इस कॉंसेप्ट को पहुंचा है अच्छा फाइनिशल ट्रम्स जो है या फाइनेंस इस सारी सुरतिहाल में कितना मैटर रखती है एक अच्छे ब्रीट को आगे बढ़ाना जहां इस वर इस गोटिस कंसर्ण तो फिर कितना आप समझते हैं कि पैसा लगता है डॉ रिप्रिजेंट कर रहा हूं गॉर्ड फार्मिंग को तो मैं इसमें बड़ी इमेजिंग बाद आपको बताऊं कि यह वो दुनिया का वाहिद काम है जिसे हर तबके और हर हैसियत का आदमी स्टार्ट ले सकता है हम आज किसी बड़ी फार्मिंग के तरफ जाते हैं पौल्ट दें जिस तरह से आप अपने लिए थोड़ी बहुत माहौल और इन्वार्मिंट में चेंजिंग लाते हैं आप अपने उन जानवानों के लिए थोड़ी बहुत चेंजिंग करते रहें वेदर वाइस सीजनल वाइस और उसका मैंने आपको बताया है कि हम एक बैतरीन प्लैन एक बैतरीन कवर्ड फार्म बना रहे हैं जिसको हमारा इरादा पूरे पाकिस्तान में फिलाने का है एक सो चुबीस फार्म में से पहला मॉडल फार्म होगा। जो सिН्ध के इसे में आया है और मकली के मकाम से स्टार्ट लिया जा रहा है ये निस के अन्दर आई सो सटेंड में गुजार सकें अपनी बग्रियों के साथ रह सकें बिल्कुल हमारे हाँ ये फुक्दान बहुत अच्छी बात है सावट इनगाल तमाम वडी खोटा है जैकरी एगरी कल्चर यूनिवस्ट्री में जैकर स्टूडन्स फढ़न था उननके इंटरंशिप कर अडिया कौन थो म उननके ग्रोप कर दियूं मिचौर ठाइडियू तब उए जिके ग्रेजुएट्स निकरन था उनन जिलाए भी एकड़ वड़ो रस्तों तो जिते वह नहीं करें वह सिखी सगन था इंडिसी सगन था हमारा फोकस वह फो फॉर्स परसंस हैं जो अपनी सर्विस को करना चाहेंगे कि जहां देखें जिंगे पर पीएच्डी हो रही है वह एट लिस्ट एमफिल लेवल के सिलेबस का गौट फार्मिंग के उपर आना ज़रूरी है हमारी अवाम की बहुत बेसिक नीड है बकरी का दूद हमारी जरूट है हमारे बच्चों की बिमारियों के हि अगर हम पाकिस्तान की तमाम बकरियों को यगजा करके सिर्फ उनके मैनियूर को अगर यूटलाइस करना शू कर दें तो अर्बों रूपे का हमारा एक रेविन्यू कठा हो सकता है इस वह पाकिस्तान में अरौट साथ करोड से जायद बकरिया है लुक आफटर कर रहे हैं रिसर्च अगरिकल्चर कॉंसल के तावन से चाइना ने चोलिस्तान के अंदर प्रोजेक्ट का घाज अभी अनकरीब करेगा कर भी रहा है जिसमें प्रिजर्फ किया जाएगा पॉर्टर फार्म में बकरी के दूद को तो यह बड़ी खुशाइन बात है हमारे लिए लिए ठीका है डिवल्पेंट्स थेर्ण गुर्जन स्टेट के भी पंजी जिवेवारी जो ऐसा सो जान गुर्जे आए गड़ोगा जिकन असोशियेशंज भी इमानदारी सा कमकन मा पहर्यां भीकडी गाल के असांच दोजवान जिकन नोकरें जे इंतजार में होंदाने अगरी क जिवेवर्स इकपर अभी है रवां साकाना इकपर अभी है रवां के भलीकार है ना खुबसरत मॉर्णिक में जे मैं असा गाली हूं कहीं था प्या उनन जानवरन जो जन्के हमेशा जो को ऐसांच पेगरम पेगंबरन जी भी मोहबत था असल भी क्या वाकिए ऐसा है बिलकुल सर देख एक मैं आपको एक चीज़ बताओं कि ये वह वाइज जानवर है जिसका आपकी जिन्देगी में शामिल होना बरकतों की आमद है आपकी फ्रस्टेशन कम होती है आपकी जिन्देगी में एक ताहम मोला जाता है और एक सथा पर ये है कि सफेद पोश आदमी की फाइनिशल डिवलिप्मेंट होने लग जाती है सबसे बड़ी बात ये बहुत जल्दी ग्रोग करता है और ये बहुत कम मेनत लेता है आपकी आपके माहौल में अड्जेस्ट होयाता है आए से 30-40 साल पहले कि अगर आप हिस्टरी निकाले से इनकी तो हर गर में बकरी हुआ करती थी और इसे अपनी जिन्देगी का हिस्सा तस्वर किया जाता था अपर ये भी कहा जाता है मलके इसमें हकीकत है कि जो आने वाली मुसीबत होती है वो बकरी अपने उपर ले जाता है तो हमारे प्यारे नभी करीम S.A. की एक बेसिक सुनत रही है ये और उनकी जिन्देगी का हिस्सा रहा है ये जानवर तो हमें भी हैंगा मुस्लिम तो इस चीज़ पर कोई शक नहीं होना चाहिए कि हमारी जिंदेगी का अगर हिस्सा बन जाता है तो बरकते हमारा मुकदर होंगी सिंद के लोकल एरियास के लोगों ने जिस तरह से इस प्रोजेक्ट में हमारे साथ तावन किया है ना सिर्फ चोटे दरज़े के फार्मर्स ने बलके बड़े हूज पड़े लखे तबके ने प्रिंसिपर रिटायर है हमारे मजरली जखर साथ ठटा में आप यकीन कीजिए कि वो इस वक्त पाकिसंग गोट एस्सोसियेशन के सिंद के प्रेजिडन्ट है उन्होंने अपने बरपूर अपनी जो स्किल्स हैं अपने टाइम है पूरा फुल फॉकस इस तरफ किया हुआ है इस तरह और हमारे बहुत से साथ ही है लोकल से बेडिस्टिक वाइज जरजन फर अबाद जितोई साब खैरपूर से हैं तो यह बरपूर तरीक कार से लोगों है तो जब आप से बात कर रही थी मैं तो मुझे लग रहा थे शैदी है आपकी कोई इंस्पारेशन आपकी कोई स्टोरी तो नहीं है जो कई हुए हुए मैं बहुत सी जगों में हमारी बात हुई मैं बहुत से खुद एक आई-टी प्रोफेशनल हूँ मेरा सॉफ्टर हाउ लेकिन जब मैंने में आपके बहुत सी चीजों की डिवलिपमेंट से मैं इस चीज को इसकी चीज के तरह मीने सोचा तो जब में गौर्ट फार्मिंग के अंदर जिदत को सोचा तो हमने अपने ऐक ऐसा प्रोजेक्ट डवलप किया कि आप अपने घर में बैठके हमारे फॉ प्रिमिंग और ट्रेडिंग यानि जरात और तिजारत ये दो सुनते हैं और इसी को हमने यकजा करके लोगों तक हुचा है तो जहरे अगर इस पे वाके ही काम किया जाए और इमानदारी से काम किया जाए तो ये बहुत बड़ा हमें फाइदा दे सकती है हमारे मुल्क की एकॉनमी को डिवेलप करने का एक बहतीन रास्ता है अगर इस पे तवज्ज़ दी जाए और लोग चोटी सता पे बड़ी सता पे बहुत पड़े लिखे लोग तकीवन हर शोबय जिंदगी से लोग हमारे मेंबर हैं हमारे फार्म में उनकी बकरियां बहुत अ की काथ हैं हर जगा नजार आता है हम खुद पाकिस्टान में मुझूद हैं पाकिस्टानी हैं हमारे इत्राफ में राइं बाएं उपर में समझता हूँ हर तरफ हिस्व पाकिस्टान का पर्चाम है लेकिन पाकिस्तान को डिवेलब प करने के लिए एक ऐसी revólip kali पिछले दिनों मैंने प्रेज़ेंट मम्नून हुसेन से शील्ड वसूल की मेरे लिए बड़ा ओनर है उस वक भी मुझे ये बैज लगावा था और उनका बड़ा दिहान पड़ा इस तरफ और उनका गोर से देखा मुझे बड़े खुशी हुई देखें ये एक मैसेज है कि हम हम उसे बुला बैठें आज भी हम उपने बच्चों के लिए जब कोई खिलोना पर्चेस करते हैं तो हमारा जो फर्स्ट च्वाइस होती है वो जानवरी होता तो अगर हम हलाल जानवरों को आज भी जिन्दगी में शामिल कर दें तो फूर्ट सोर्सिस की जो मुझकिलात है वो खतम हो जाएंगी बिल्कुल और बहुत सारी हमें जो है रोज़गार की वजुहात हमारे लिए पैदा हो सकती हैं तो इसमारी जिन्दगी का सबसे बड़ा इस्पेशली मेरा मेरे कुछ साथियों का सबसे बड़ा फोकस है बक्री की डिवेलपमेंट इसकी ब्रीट प्र लेवल तक आप तावन हासिल करें या मुखलिफ जो एदारे हैं गर्मेंट लेवल पर जो काम करते हैं उनसे असोसियेशन ले आप बिलकुल आप यकीन कीजिए कि आज तक हमने जिस गर्मेंट इदारे से राप्ता किया हमें बरपूर तरीके से अप्रिशेट किया गए चाहे वो रेजिस्टरेशन के मामलाथ हो चाहे वो इसके ट्रेडिंग के मामलाथ हो हम बहुत कम अरसे में सेक्योर्टी एक्षेंज कमिशन अप पाकिस्तान तक ट्रेडिंग लेविल को लेके गए हम बहुत कम अरसे में दो साल में अपने कास को डिवेलप करके दुनिया के सबसे बड़े काउड फार्म की तरफ लेके गए जो के बावन एकड़ पर मुईत है लेट्स कम टू दा पाइंट के अब क्योंके लोगों को ये भी सोच रहे होंगे कि कब से जो है जरूरत है इस वक्त आपको पता है कि कांगो वाइरस है और कांगो वाइरस तो देखें जी एक सामने आ चुका है हिडिन बहुत से ऐसे वाइरस हैं जिनके उपर काम नहीं हुआ और वो इससे ज्यादा खतरनाक हैं तो हमें दो से तीन मरहलों में तयात करना चाहिए जब जानवर को हम लेके आएं तो थोड़ा सा गूगल सर्च कर लें कि जिस तरह सा हम एक पैट घर में पालते हैं उसकी वाशिंग करते हैं उसको जरस्पीन से पाक रखते हैं हमेशा तो हमारा जो मेमान 15-20 दिन के लिए हमारे घर आया है उसको भी एक पैट की तरह हैं उनको इटलाइस करें सबसे पहले जब आप जायें तो अपनी सेल्फ वेकसिनेशन करके जाएं मासक का एसàngाल करें जी फुट गलवस का इसक्याल करें तो मंडी में जाएं क्योंकि यह जो मिक्स जानवर जब एक जगह पे होते हैं तो इनके फुजला बहुत ही खम्स ख कोशिश करते हैं लेकिन एक दम से प्रेशर रश बढ़ जाने की वैसे बड़े से बड़ा फाहल एदारा भी जिस्क्राइब करने के लिए लेकिन वेक्सिनेशन का फुकदान है डॉक्टर्स का फुकदान है बहुत बड़ी तादाव तोरुगी वैसे ऐक सेक्टर के डॉक्ट ली तमाम डॉक्टर्स को एक जगा हो जाना चाहिए और यह हंगामी सुरतियाल के तहट एक जगा पर आके काम करना चाहिए ताकि अवामी शिकायात कम हो सकें कि डॉक्टर देखनों को नहीं आता है तो लोगों को सैटिसफेक्शन होगी कि हमारी कुछ एक वह है दूसरा मर को बेतर तरीके से जबा करना जानते हैं गर के अफराद को उससे दूर रहना चाहिए हमारा एक ट्रेंड बन चुका है स्टार्ट में अब बात कर रही थी के सेलफी बनानी है जी जबा होते वे वीडियो बनानी है अपने फैमिलीज को भेजनी है बहुत अच्छी बात है ए अब इतने अलाकों का जानवर हमने जबा कर लिया तो ये बहुत बरी बात है ये तो देखें जी हमारे दिन ने पहले दिन फैसला कर दिया कि आपके दिलों की नियतें कबूल की जाती है दिखावा कबूल नहीं किया जाता अब कुछ लोग अगर करते हैं तो उनका अपना उनका एक रिजल्ट भी उनके सामने आएगा ठीक है जी हमारी गुजारच सिर्फ इतनी है कि इनसानी जिंदेगी को सबसे कीमती जाने जब तक जानवर आपके घर में रहे आपको कुछ ऐसी लाजमी एतियाती तदाबीर करनी चाहिए मैं मानता हूं कि फुकदान है डॉक् पी नजर आ रही होती है जी बिल्कुल इस वर इस बिक सिटी आ कंसंद कराची हिदराबाद सकर या मतलब मुल्क के दूसरे भी जो इजला हैं जो बड़े-बड़े शहर हैं वहां तो हमें बिल्कुल में नजर आरी होती हैं डॉक्टर्स होते हैं मैं सिंद के वेटनेरी कि देखें पूरे पाकिस्तान का हुजूम एक जगा एक अठा हुआ है पाकिस्तान के सबसे बड़ा शहर ट्रेडिंग करने जा रहा है और उसने वह ट्रेडिंग 15 दिन में क्लोज करनी है तो हमारे पास जितना भी स्टाफ है वह कम पड़ेगा वॉलेंटेरली हमें हर सुब इसे कुछ लोग ऐसे आने चाहिए चोटे डिस्टिक से जहां पर चोटी मंडिया लगती हैं डॉक्टर्स ज्यादा हैं डिस्टिक के और सबसे बड़ी बास जो विटिनरी डॉक्टर्स है जिनकी अभी ग्रेजुएशन कंप्लीट नहीं हुई लेकिन वह एक्स्पीरियेंस हासल करना चाहिए उनके पास भी एक बहुत अच्छा अपरशुर्टी एक और अपनी प्रेजेंट्स दें और उनकी तस्वीर हैं दुनिया में जब जाएंगी मैं समझता हूं कि अवाम के साथ साथ वहां डॉक्टर्स भी वाइट कोर्ट में नज़राने चाहिए फिर प्र दर्श करने की जगाओं यहां पर लोगों का रिकार्ट नहीं होता हूं पर जानव का कहां पर होगा जहां जानवर करें सिंदु हुकूमत और हमारा पाकिस्तान ऐसा हो जाए यह चौदा अगस करीब हैं हमारी दिल से दौाएं इंसानों को वह एहमित नहीं मिलती हैं यहां जो हो जो है वाकिस्ता की हॉस्पिटल्स भी बने और फिर उनकी जो है फाइल्स बने और फिर उनकी उनका ख्याल किया जाए मेरे खाल से कलाम सुन लेना चाहिए बिल्कुल शूर जी किरो कलाम उजाएं दो हाँ जरूर अ ये तेरा पाकिस्तान है ये मेरा पाकिस्तान है इस बेदिल कुर्बान इस बेजान भी कुर्बान है ये तेरा पाकिस्तान है ये मेरा पाकिस्तान है इस बेदिल कुर्बान इस बेजान भी कुर्बान है इस बेदिल कुर्बान इस बेजान भी कुर्बान है इसकी बुनियादों में है तेरा नहूँ इसकी बुनियादों में है तेरा नहूँ मेरा नहूँ इससे तेरी आपुरू इससे मेरी है आपुरू इससे मेरा नाम है इससे तेरी पहचान है इस बेदिल कुर्बान इस बेजान भी कुर्बान है इस बेदिल कुर्बान इस बेजान भी कुर्बान है ये तेरा पाकिस्तान है ये मेरा पाकिस्तान है इस बेदिल कुर्बान इस बेजान भी कुर्बान है इस बेदिल कुर्बान इस बेजान भी कुर्बान है एक ताला नूर तक ये वाद ये महरान है नूर आंखों का मेरी खाके बनोचिस्तान है तिल है सरहत की समी पलचाप जिसमों चान है इस बेदिल कुर्बान इस बेजान भी कुर्बान है ये तेरा पाकिस्तान है ये मेरा पाकिस्तान है इस बेदिल कुर्बान इस बेजान भी कुर्बान है इस बेदिल कुर्बान इस बेजान भी कुर्बान है ये मेरी काइद की जीती जागती तस्वीर है शायरे मश्रक के खौबों की हसी तावीर है ये बतल प्यारा बतल इस बेजान भी कुर्बान है इस बेदिल कुर्बान इस बेजान भी कुर्बान है ये तेरा पाकिस्तान है ये मेरा पाकिस्तान है इस बेदिल कुर्बान इस बेजान भी कुर्बान है इस बेदिल कुर्बान इस बेजान भी कुर्बान है बहतरीन बहतरीन बहा है किडी गालते जरूर चावदस्त जेके भी असाजा बिली दख्मा होता जे करें सा पाड़े सरी मुल्क या ओवरॉल इस हो उननका वधीक सुठा जेके असाजे मुल्क में बिली दख्मान आड़ी मौबत हैं प्यार सा गाया वी नहीं उननके मक्बूलियत पी मिलन दिया है पर वो आवास गायनवारों जेके रें सिंधी होजे उननने जी खूपसुरत अन्यावती नी दिया है जिस में मेरी जान है यो नाड़ो प्यारों लगा दुआ असा वो धाइन आया हूँ तासा सिंधी थी करें भी केड़ों पाजे मुल्क सा प्यार कही हूँ था अई पांजे अंदाज में प्यार कें तो दंडे ब्रेक जो टाइम थी ब्रेकर पर भी रवासा गड़ा है यह जी विवर्स लेट सेलिप्रेट अन्यू मॉर्निंग जै मैं ऐसा मोहबद जो इजहार कहूं था पांजे पाकिस्तान जी सरजमीन सा पांजे पैंजी सिंद सा आये वरी गरों का जगवा है सिंद में पैदा थी देड़ बकरिन सावी तो ना जो किये ख्याल करान खुर्जे आये उना जी किये अफ्जाइश करान खुर्जे जी कि आला नसल सिंद में विलन था जनके सदाई पाकिस्तन गूर्ट असोसियेशन जा फांडर चैर्मेन आये अच्छो तगाल्स बोल यह सिल्सले के पिरो बीहर गंडियों जी सदाकत साब जैसा कि अभी हमने पहले ही बात की कि पहले तो अपना ख्याल करना चाहिए ग्लब्स पहन लेने चाहिए अपनी वैक्सीन करवा ल पहने चाहिए और जो है कोशिश करें के मास्क भी पहन ले इसके बाद दूसरा स्टेप कौन सा आता है जिसमें हम गोट को स्पेशली किस तरह लेकी आए उसका कैसे ख्याल करें उसकी कौन सी वैक्सीन करवाएं जी बिल्कुर्ट कुछ रसा पहले एक बात सुनने में आयती और उसके पर काम किया जाए तो एक बहुत अच्छा एकदाम था उसके पर काम हो भी रहा है कुछ हमें चीज़ें मिलती हैं हम भी बहुत सी ऐसी कोशिशें कर रहे हैं कि जो चीज़ें हमारी जिन्देगी का हिस्सा होती है उन्हें बड़ी एमियत देते हैं अगर हम नेच्रल खुराग हमें बिल्कुल गायब होती नजर आ रही है पैग मिट्रियर्स अपनी जगा बना रहे हैं लेकिन इसकी एमियत अपनी जगा आज भी मुझूद है आज भी एक इनसान साफ सुत्री और ताजा गिज़ा चाहता है बिल्कुल हम नहीं चाहते हैं कि पर्ज गरिस्ती वाले लोगों के आथों की चीज़ें खाना पसंद की हैं तो आज पता नहीं क्यों इस चीज़ की ओपर थोड़ा सा फुकदान पैदा होने लग गया तो इस खला को पुर करने में सबसे बड़ा किरदार हम खुद अदा कर सकते हैं अपनी जिन्देगी में ऐसे तो रियात पूरी होने लग जाएं जिस तरह से हमने शफाफ पानी के सौर्सिस खुद से पैसा पैदा किये वाटर फिल्टर्स लगा लिए बोरिंग्स कर लिए इसी तरह हमने बिजली के सौर्सिस भी खुद बना लिए गरों में अपने यूपियस लगा लिया सौलर पाकिस्तान को कि अगर आपके घर में दो बच्चे हैं तो आप दो बकरियां जरूर पालें आप उनकी बेतर ग्रो कर सकते हैं आप उनकी दिमागी नशनुमा में बेतरी ला सकते हैं आप उनको एक अच्छा शेरी बना सकते हैं जो के आने वाले वक्त में दिमागी फ्रेस् कि बातें पिधुत जगों पे बलगे पूरा पाकिस्तान चाहता है यह अच्छा हो पाकिस्तान की सबको खौाइश है तो बैं चाहता हूँ के नए पाकिस्तान को एगरी काल्च्टर पाकिस्तान की सुरत में डिविल्ट करना शूर कर दिया जाए हमें एक सरश्ब्स और नमबर पे होने के बावजूद अपनी इंकम सोर्स से कई गुना मेंगा गोश्ट का रहें कई गुना मेंगा दूद हमारी दो तीन साल की मेहनत से मैं एप्रिशेट करूँगा कुछ चीजों को कि कुछ दुकाने बकरी का दूद बेचने शुरू कर दिया उन्होंने अब तो क प्रोजेक्त दुनिया का सबसे अट्रैटिव आये सो स्टैंडर का प्रिजेक्त बना दिया तो मित अगर एक हांध हमाई तरफ बढ़ा है तो हम कास को 124 डिस्टिक में डेवलब करना चाहते Wein необ हैं प्रैट पाकिस्तान में डेवलफ करना चाहते ड़में याई गाल कुछ वक्त अग में शमसुदीन शेख साब आया वापान एंग्रोजा जा कहना हुए CEO आया एंग्रोब कोलन माइनिंग जासी है तो नहीं याई गाल कही तासावत सदाएं इनिशियेटिव हुए गर्मेंट के वठन गुर्जे वड़न वड़न प्रोजेक्स रेलाए वर जेकरें को प्राइविट इदारों पहेंजे बल्बूते थे पहेंजी मदद पांट तहट जेकरें को इनिशियेटिव वठे तो एक लीस हुकूमत जियाख ज़रूर जिमेदार बिल्कुल जी आपने सही का रियासत की जो हुसला अवजाई है किसी भी काज की हमत को किई गुना बढ़ा देती है बिल्कुल हम तो यही चाते हैं कि हमारे हाँ एदारों की डिवलप्मेंट हो और इस वक्त जब हम नए पाकिस्तान की बात करते हैं तो जब तक हमारे एदारे गर्मेंट लेवल तक उनकी मदद के सिवा जो है कभी भी स्ट्रॉंग नहीं बन सकते और इस वक्त बहुत जरू कि किस तरह हम ख्याल लखें उसकी वैक्सिनेशन के लिए क्या अग्दाम करने चाहिए अपना तो हमने ख्याल लखना शलू कर दिया पहले स्टेप में दूसरा स्टेप क्या है सबसे पहले तो देखें जी बकरी या बकरा खरीदते वक्त उसकी नेचरल डिवलिप्मेंट के एक लेविल को जाच ले कि वो नेचरली कितना डिवलिप हो सकता है नेचरली एक नॉर्मल कुदरती गिजा खाके अपना वजन कितना गेन कर सकता है अगर उससे कई गुना ज्यादा उसने वजन गेन किया हुआ है तो इस तरह की मुम्किनाथ हो सकती है के वो unnaturally उसको इस like बनाया गया हूए, बिल्कुर बहुसी ऐसी medicine's यूज़ करवा दी जाती हैं, बहुसी ऐसी ऐसी गजाएं यूज़ करवा दी जाती हैं, जो बाद में इनसानी गजा का ही जरीया बनती है, तो पाकिस्तान के बेशतर काश्टकार पूरा साल मेंद करते हैं, अपने इन कुर्बानी के जानवरों को बेतर करने के लिए फर्बा करने के लिए लेकिन एक तबका ऐसा भी पाया जाता है कि जो इन के साथ जियात्ती करता है और चैमिकल इंजेक्शन सिस्टम है मैं समझता हूँ कि इसके उपर बकायदा कारवाई होनी चाहिए अपने नकली दान्त लगा दिये जाते है एक पूरी एक माफिया इस सरगरम हो जाती है तो हमारे अधारे जो बैसिकली पाकिस्तान की डिवलिपमेंट और अवाम की डिवलिपमेंट के लिए बेतरी के लिए काम कर रहे है तो हमें चाहिए कि उन इदारों को चाहिए कि अवाम की बेतरी के उपर भी थोड़ा सा वर्क करें और इस घिजा के सोर्स के उपर थोड़ी सी उन लोगों के खिलाफ कारवाई करें जो कि इस मुकदस रिलिजिन एक एविंट को मतासर करते हैं और जब वो जानवर आते हैं तो अचानक जब वो घिजाएं या उत्री बेतर चीज़ें उनको नहीं दी जाती तो फोरी तोर पे वो बहुत ज़्यादा शदीद बिमार होने लग जाते हैं तो इसके उपर भी मैं समझता है चलना बसे देखें जी उसको टेंशन एतनी लगी रहती है नींदे हराम लगी है यह मुम्किनात में से है कि उसे कुछ ऐसी वैक्सिन एसी इंजेक्शन्स लगा दिये गए हैं उसे फर्बा करने के लिए कहीं अननैचरल चीज तो यूज नी की गई तो एक नॉर्मल सता पे रहना चाहिए और खुद से एक फैसला करना चाहिए कि मैं जो जानवर खरीद रहा हूँ वो नैचरली कितना डिवेलिप्ट हो सकता है और बक्रियों के वाले से जहां तक बात है पूरे पाकिस्तान की बक्रियां माशलब बहुत बेतरीन ब्रीड पाकिस्तान में पाया जाता है तो मैं मैसेज देना चाहूँगा अपने तमाम काश्टकारों को ऐसे फॉर्मर्स को जो के सोचते हैं के बाहर से ब्रीड लाके यहां डिवेलिप्मेंट की जा सकती ऐसा बिल्कुल भी नहीं है हमारे वतनी अजीज का जानवर फोर्ट सीजन टेस्टी जानवर है यह चारों मौसम अपने जिसम पे सेता है और अपना टेस्ट डिवेलप करता है आपको कहीं नहीं मिलेगा यह जायका आपको कहीं यह ब्रीड नहीं मिलेगी अगर आप इसकी बेतरी के लिए काम करना शूब कर दें तो दुनिया की बेतरीन बक्रियां आप हैरान हो जाएंगी जी सदाका तुसिंसा बहुत शुक्री है आपका और इस्पेशली आप आए हमारे इस प्रोग्राम में और फिर अपने सोसीशन के हवाले से ओवरॉल सिंध में गो डिवलप्मेंट के हवाले से जो आपने मुफीद मश्वरे हमारे अवाम को दिये हमारे किसानों को दिये आइ होब कि इसका जरूर कोई फाइदा होगा बहुत शुक्री आप आए और माबा यही ताहां के चम्दस तर जेके भी ग्रेजुएट साहें जरूर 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 थोड़ो नोकरेन का बाहर नेकरी अच्छी करें ट्रेड ती तरफ वाजो आएं जर करें दिसो था प्या अगरिकल्चर यूनिवर्स्टी वाजो था विट्री डॉक्टर थी व्याओ कुछ भी क्यों था बाईश यू गद खणी वी ताहां ली सगोता हा मा तु हूँ जे बिना मुझे वितना है आहां जे तु गद गद हुझी पोए मां आहां हा मा तु हूँ जे बिना मुझे वितना है आहां जे तु गद गद हुझी जे तु गद गद हुझी पोए मां आहां हा मा तु हूँ जे बिना मुझे वितना है आहां हा मा तु हूँ जे बिना तोसा जद ही मिना तो खेदा धोवना तोसा जद ही मिना तो खेदा धोवना पान के तुझे लए ठाहियो ठाहिया जे तु गद गद हुझी पोई मा आहिया जे तु गद गद हुझी पोई मा आहिया मुझे बिद लाया मुल्द मुर्ग की पवे जी उझुर की पवे मुल्द मुर्ग की पवे जी उझर की पवे तुझे हे करवजी तुमा जू मा नचां तुझे गद गद हुझी तुझे गद गद हुझी पोई मा आहिया हा मा तु हुझे बिना मुझे बित लाया हा मा तु हुझे बिना आवु चाटों की यूँ भी सताय पयूँ आवु चाटों की यूँ भी सताय पयूँ आवु चाटों की यूँ बे सताय पयूँ आवु दे वरी तुमा खुश थी खिलां तुझे गड़ गड़ हुझी पोई मा आहिया हा मा तु हुझे बिना मुझे बित लाया हा मा तु हुझे बिना मुझे बित लाया तुझे गड़ गड़ हुझी तुझे गड़ गड़ हुझी पोई मा आहिया हा मतु हुझे बिना कुझे बितना हिया हा मतु हुझे बिना जी विवर्स एक बेरोपीर हमासा गडायों एक बेरोपीर हमां के भलीकार असा कोशिश कहिया है तर पांजे प्रोग्राम में हैने शो में मुख्लिफ फ्लेवर्स अबाता ही पहुचायों पेश कही हुथा प्या नव तक खड़ी नचे असा जो सब्दी जो तालुक जाय रहा है ना सिंद जी धरती आए सिंद सूफियल जी धरती आए आए सूफी इजम आए सूफी सा मुखब जा कोड सारा तरीके कारण जन महिक्रों तरीकों कवाली भी आए कवाली सांजे जो दिल हो दी जेंजी दिल हो दी आए कवाली जो को उधर पसंद कर दो जरूर वो सूफी दिल रखा दर हो तो अज़सां कवाली बुधन दासी हैं इसा सगर इंटरनेश्रल कवाल गुरूप आए कैसे हैं आप दोनों सबसे पहले तो आम जो यह बताईए कि पहला कलाम अब आपके आते ही हम को अनसा सुनेंगे नाज शरीफ सर्कार्वी भर्दो जोलिया मौमब अजय है मुझे मदीना सुनो इंतजा खुदा के लिए करम हो मुझे में अभी में खुदा खुदा के लिए वजूर गुल जाए उमीद अभी तो खिल जाए तुम्हारे गर्ण का भी जानी हो भी मिल जाए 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 बर्द जोई मेरी आगों मदी लौट कर रहा जाओंगा आई बड़ जोई मेरी आओमत जोट कर रहे जाओंगा बड़ जोई मेरी एक अजिदा अले मदीना बड़ जोई मेरी यहाद मेरी मुहमद वर्द जोनी हम सबी भर्द जोनी आठाची भर्द जोनी या महम्मद भर्द जोनी भर्द जोनी तुमारा आठाले वाला जा नहीं माता कोई भी दर्द जाली भाजिने वाला नहीं जाता ये मर्द जोनी मेरी काजिजार एवनी आठाची भर्द जोनी या तुमिन माले वहमद जोनी कायाहूदर ज़र पे अहमदम को ताभी दो आख अगर मुदा भी तो सथना अचन हुषद हान दाख कारी भी दो पर दो आख जाए भादी दाख कारी पर दो छोला पिरी निगाहे शाक से धरनी वाली पिरी निगाहे शाक से जरने वाली तेरे जलों की भीकारण न रहेगी साली सुसु जूँ जिसी जिदिया बदन वो दोलत पाली सुसु जूँ जिदिया आदने वोलत पाली सब्सकों मत की पकड़ दर मैं कहूँ आजाली ये भर्ण जोदी मेरी कंदाद जिदिया बदन जोदी ये जम वीवाने भर्ण जोदी मेरी जा मुहमदी नोटि करी मैं जाओँगा खाली जोदि कने मैं जाओँगा खाली हई दिया रसूल अला हर दो दो दे मेरे या मुहम्मद लोटी करी मैंना जाओंगा खाली कुछ नासों का सदी का खता हो अधाओ कुछ नासों का सदी का खता हो ते किछी नवासों का उन आवाब ते नवासों का पैदा ना हुए तो हग से शरीयत खरीदी दी ते किछी नवासों का पैदा ना हुए ते किछी नवासों का पैसे शरीयत खरीदी आपूदी ने हक्ती बचा जाली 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 वक्ते सहर जाली आपूदी ने हक्ती बचा जाली आपूदी ने कमें रहे नापूदी कुद्रत खुदा की देख लब पुकलत जाली अजान दे गई अजरत बिलाल की हस्ती नमाद पड़ गए दुनिया में कर्बला आले अर्शिया दे तुझे देदी को जड़ात बिलाले बिलादी काशे फूरुन कारे नभीमे जीए जीओ बुला की जीदिने थीओ भूरात बिला आले जीदिने अजान पड़ गई दे अर्शिया अर्शिया रसुलिया काशे फूरुन कारे नभीमे जीके जी हो बुलावा किसी दिने आले दिल मुस्ताबा को सुनाए ये था हमें परिउन के रोजे की जावी आले दिल मुस्ताबा को सुनाए जीके रोजे की मुस्ताबा किसी जीके रोजे सुनाए रुला लाले अन्जाई गवाली का यह तो हमारा कहांदानी काम है कवाली काउड़ा हूं हमारी नसल में उसे चला रहा है इस वक्त कितना नाम और कितना अमान कमा लिया आपने कवाली यह अलाग का करम है मैं खुद बैरोनी मुलक भी होके आचुका हूँ और बुजरुगाने दीन की धरगा में अजमेर शरीफ हिंदोस्तान भी पढ़के आचुका हूँ तब कौन-कौन से इस मुलकों में गए आप मैं सौथ अफरीका, दूबई, मौरोशेस, नहरूबी अच्छा यह जैसा कि आपने बताया कि आप अजमेर शरीफ भी गए पे साउथ अफरीका, मौरोशेस भी गए इन सबसे ज्यादा आपको कहां लगा कि कवाली से महबत करने वाले लोग, आउडियन्स कहां पर है? कवाली से तो क्योंकि यह बुज़गान दीन के कलाम है जारत तर तो खेर पाकिस्तान में सुनी जाती है जो बुज़गान दीन के कलाम है अजमेर शरीफ में जब आपने वहां पर प्रफॉर्म किया तो वहां का क्या रिस्पॉंस था? वहां का भी सहम ही है पाकिस्तान की तरह इसी तरह वो लोग भी समझते हैं अच्छा आप क्या समझते हैं जो लोग कवाली के फंड से वाबस्ता है जिनको अला तरह ने इतने खुबस्त आवाज से नवाजा है और फिर जो भी कोर टीम में मुझूद होते हैं जो आपका पूरा ग्रूप है मेरी नजर में हर इक अपनी जगा बहुत महनद से आरहा है जो ढोलक बजा रहा है वह भी जो ताली बजा रहा है उसको भी इक बहुत एनरजी चाहिए वह एनरजी एमिट कर रहा है और जो तबले पे हैं वो भी एविन जो आपका साथ देरे हार्मोनियम पे हैं सबी हर इक की मैना जो अपनी मिसाल आप है तो क्या इसको एज़ा सकता है मतलब इसमें जो सोर्स अफ इंकम आ रही है या जो मुआफ़ा मिलता है उससे जिन्दगी अच्छी तरह बसर हो सकती है हम जाते हैं थोसमें तो हमारा कुछ मावजा होता ही महोता ही नहीं हो उचे थीआ बधाए प्रोग्राम से शेय करते हैं जी एम आप कौन सा कलाम साना है मैं आपको भी अपना कासिट का कलाम है माला आंसें का शेम का वह चीए इंकर इसक्यूंक यह मेरा अपना वक्म आसें खूशी से मैंने लिया है जो घम हुसेन का है मेरी जमीन की चट पर अलम हुसेन का है मौला हुसेन का जो कलाम हम पढ़ रहे हैं ये सरकार गरीब नवाज ने लिखा है खुद खाजा खाजगां फकर हिंदुस्ता उनका लिखावा कलाम है ये बात किस कदर हसी जो कह गए हुईनो दिन ऐसा बादिशा हुसेन है मौला हुसेन है ऐसा बादिशा हुसेन है ये बात किस कदर हसी जो कह गए हुईनो दिन दिन की पना हुसेन है मौला हुसेन है करे जो कोई हम सरी किसी की क्या मजाल है हुसेन हर लियाद से जहां में बेविसाल है हुसेन हर लियाद से जहां में बेविसाल है हुसेन जिन्दाबाद है हुसेन जिन्दाबाद है हुसेन जिन्दाबाद है आ जाओ पात मात में क्या एतिरास है आ जाओ पात मात में क्या एतिरास है हुसेन जिन्दाबाद है हुसेन जिन्दाबाद है लो है लब के मालिक जहराग चैन से तिस पत में जो नहीं है वह मादो हुसेन से हुसेन जिन्दाबाद है उन्हे नभी की महपत तलाश करती है उन्हे नभी की महपत तलाश करती है समाने वाले को चत्रत तलाश करते है हुसेन वालों को चत्रत तलाश करती है हुसेन जिन्दाबाद है हुसेन दीन अबाद है हरे जो कोई हम सरी किसी की क्या मजाल है हुसेन हरी लियात से जहां में बेरिसाल है हुसेन हरी लियात में जहां में बेरिसाल है न कोई दूसरा हुसेन है दूसरा हुसेन है दूआ हुसेन के सदके कबूल होती है हुसेन राज हो राजी बुदूल होती है ऐसा वादिशा हुसेन है हिदायते हुसेन पे अमल करो हुसेन यो किसी से जूडरे भला किसी से जूडरे भला कुबूल होगी हर दूआ हमारा वासिता हुसेन मौला हुसेन है हमारा वासिता हुसेन मौला हुसेन है हमारा वासिता हुसेन है जो बेख्काप भी रवा सगड़ा हूँ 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 है यह रे इनी माफिंग केक्ते बदाएं दासी जी वीविर्स एक बिरो पीर रवा सगड़ा हूँ है एक बिरो मीर हमां की भलीकार जी तता की खबर आए जससगाद इंटरेक्शन थी वह जी कौन-कौन है आपके साथ जरा उनके नाम बताइए हमें धोलक पे कौन है धोलक पे हैं अब्दूलबासित और वहां तबले पे यासिन निया है यासिन और इन तीनों के नाम क्या है यह वैस है असन है क्या फिल करते हैं जब कवाली को पर्फॉरम कर रहे होते हैं उसकर क्या आपकी फिलिंस क्या होती है फिलिंग हमारी अ्ला की करम से अच्छी होती है क्योंकि बज़गान धीन के कलाम महام olur पढ़ते हैं और मौला के किलाम भी पड़ते हैं रोहानियत जो है वच्छी होती है जिन्दकी आपकी कैसे गुजर रही है कि अधार जो एक आम इंसान को जो आयसाईश है वहाईश है वो आप सबको और आयसाईश मिल जाती है यह अल्ला का करम है यह इस कलाम के मदले में अल्हा टाला ने ये भी एक बहुत बड़ा आर्ट है, इतनी आवास के साथ, घर जाने के बाद जब परफॉर्म करके घर जा रहे होते होंगे, तो हाथ तो आपके सूच जाते होंगे, तकलीफ होती होगे, और इस्पेशली धोलग पे आपको भी मालिश-मालिश करवानी पड़ती होगी, मसल् अब कौन सा कलाम सुनाएंगे, ये होलाल मेरी पत रखी वलाल जूले लाल है, जो आखरी कलाम है, सुभाने भी रमाजी खिद्बत में हाजर थी ना सी, बहुत शुक्री है आप सब का, आप सब आप दोनों का, फिर आपकी पूरी टीम का, आप आए, और फिर हमें इतने, ज जरूर दुबारा मुलाकात होगी, जिन्दगी ने कर ज्यादती, ताप आप आजो पांजे प्यांजो ख्यार लगजो, सुभाने भी रमासा गडायों, जी. मुकदार सेंधे टलल्डर गातताeding भी पूरें बीडार अधानी इसे वुडारसीो, सुभाने चैसी रमासाराव में गाडायous प्यादतिशकाति के लिषदी ही पूरें दुजरु वीभाने कर सुदा हेंनों, आप आप छीकोत का, आप का, आप कि ऊनारत्ताधिं acceso आपकी मेरी भिगिडी बनी इन सब का बेड़ा पार हो जाए ओ लाली मेरी पती रखियो बालाल जुले लालान सिदिल्डी गार सेवन गार सकीशाबाद कनंगर ओ लाली मेरी पती रखियो बालाल जुचा रोजा पीरा तेरा ओ लाली मेरी पती रखियो बालाल जुले लालान सिदिल्डी गार सेवन गार सकीशाबाद कनंगर मावा नू पीरा बचले देगाए और भैणा नू देगाए फीर मेरा जुले लालान और भैणा नू देगा अली अली बोलो अली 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 बोलो अली अली और भैणा नू देगाए नीरी मेरा जुले लालान सिदिल्डी गार सेवन गार सकीशाबाद कनंगर जनन जनन तेरी नौबत बाजे जनन जनन तेरी नौबत बाजे पीदा है पेमाला शाबाद कलंगर का काहे वस्ताणा शाबाद कलंगर का जनन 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 तेरी नौबत बाजे जन जन देरी नोबत वाधे और नाली बजे घड़ी यहल बालाल जुले लाल ओ नाली बजे अली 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 बोलो और नाली बजे घड़ी यहल बालाल जुले लालाले से लिली नहाँ, से वर्दा सकीशा बजग रजग रजग वर्दा सकीशा बजगन कर दो, थे था क्या हुआ भाग अजब अजब कर दो, आप हम वे ला खे लागा वबता है